ओके then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूँ CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका और एक सेशन में जहाँ पे अपन एक श्योर शॉट कॉन्सेप्ट करने वाले हैं in a span of 10 to 15 minutes which will guaranteed be asked in your examination. So guys, आज का अपना फेवरेट सा टॉपिक है Halsey and Rowan plan. So all of us know कि इसके ऊपर इंस्टीट्यूट 8 मार्क्स का क्वेश्चन पूछ सकती है एंड डेफिनेटली ये एमसीक्यू के लिए तो एकदम फेवरेट है एग्जामिनर का, क्योंकि क्या है ना, हालसे का और रोवन दोनों का फॉर्मूलाज है। फॉर्मूला के ऊपर डायरेक्ट एप्लीकेशन का एमसीक्यू बन सकता है एक अराउंड 4 से 5 मार्क का। तो बस मैं ये फॉर्मूला बताऊँगा आपको और एक छोटा सा PRACTICAL सम भी कर लेंगे अपन, so that we are confident. But उसके पहले क्या आपने वीडियो को सब्सक्राइब किया है, क्या उसको आपने बेल आइकन क्लिक किया है? It is very necessary because ऐसे और बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स एंड लेक्चर्स आने वाले हैं which will be very helpful to you. So guys stay subscribe and inter ही नहीं, अभी तो आप लोग फाइनल में आओगे, एसपीओएम है, AFM है, तो वहाँ पे भी आप लोगों को मेरे लेक्चर्स काफी यूजफुल रहेंगे। सो स्टे सब्सक्राइब्ड एंड आपको कुछ स्पेसिफिक चीज चाहिए तो do comment, uh, so that I can make it for you and it will be beneficial for all of you. ठीक है, तो चलो आओ स्टार्ट करते हैं on that note with Halsey and Rowan plan. So यहाँ पे हैल्से एंड रोवन दोनों का फॉर्मूलाज है, ये कैसे आया ये मैं आप लोगों को फटाफट, uh, एक्सप्लेन कर दूँगा। And at the same time ये नोट्स आपको मैं मेरे टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूँगा which is given in the comments box. So ये मेरा मैजिक बुक है जो एक समरी है एग्जाम के लिए 1.5 डेज के लिए सबसे बेस्ट बुक है गाइस। सो इसी के ऊपर मैंने अपना रिवीजन वीडियोस भी बनाए। सो इसका notes I will share it on Telegram, in case आपको परचेज करना हुआ तो उसका भी मैं लिंक दे दूँगा, you can buy it from here. But for now चलो let's start with the Halsey plan. So ये हैल्से प्लान और रोवन प्लान क्या है? These are bonus plans which were introduced in order to give motivation to the workers. देखो, अगर मैं एक वर्कर हूँ और मैं कहीं पे काम कर रहा हूँ, ठीक है, हर इंसान को मोटिवेशन की जरूरत पड़ती है, आपको भी पढ़ाई के लिए मोटिवेशन की जरूरत पड़ती है। वैसे ही अगर कोई काम कर रहा है, फॉर एग्जाम्पल मैं ये कैलकुलेटर बना रहा हूँ, तो मुझे भी मोटिवेशन की जरूरत पड़ेगी। तो कैसे मिलेगा ये मोटिवेशन? तो अब से एक कोई वर्कर है जो ये कैलकुलेटर बनाने को ले रहा है 10 आवर्स, अब मैं उसको एक मोटिवेशन के लिए बोलता हूँ, अगर तूने ये कैलकुलेटर 8 आवर्स में कराया कर बना के दिया तो फिर मैं तेरे को कुछ बोनस दूँगा। तो आप क्या करोगे, एफिशिएंसी लेकर आ जाओगे, ठीक है ना। But at the same time keeping the same quality. भाई क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए because end of the day quality के बेसिस पे अपने को कस्टमर मिलेगा। तो अगर यहाँ पे जो टाइम अलाउ किया है वो है 10 आवर्स, बट अगर आपने इसको 8 आवर्स में कंप्लीट कर दिया तो कहना इसे आपने 2 आवर्स का टाइम सेव किया है। आपने ये जो 2 आवर्स का टाइम सेव किया है ना, कंपनी उसके लिए आपको बोनस देना चाहती है। और ये बोनस के दो फॉर्म्स है, एक है हैल्से प्लान और दूसरा है Rowan premium plan. Halsey plan बोलता है कि बॉस देखो, जो आपका टाइम टेकन है, से फॉर एग्जांपल आप आठ घंटा ले रहे हो अभी, ठीक है ना, पहले आप दस घंटा ले रहे थे, अब आप आठ घंटे में ये कंप्लीट कर रहे हो, multiply by time rate. Time rate का मतलब होता है wage rate per hour, but ये टाइम रेट वर्ड क्यों यूज किया है? क्योंकि हेल्से जिसका ओरिजिनल फॉर्मूला है उसने ये वर्ड यूज किया है, तो अपने को भी करना पड़ेगा। तो अगर टिपिकल क्वेश्चन आता है तो ये लिखना पड़ेगा ना एग्जाम में फॉर्मूला भी, एमसीक्यू आया तो चलो डायरेक्टली आ गया तो भी कोई टेंशन नहीं। तो टाइम रेट का मतलब क्या होता है बेटा? टाइम रेट का मतलब होता है wage rate per hour, wage rate per hour. तो एक घंटे का अपन लोग कितना दे रहे हैं? So we are paying rupees sixty per hour, we are paying rupees sixty per hour. तो अपन उसको बोलेंगे भाई ये फोर एट्टी रुपीज तो तेरा हुआ कंफर्म, बट because जो तूने दो घंटे बचाए हैं भाई, तेरे को टाइम अलाउड तो टेन आवर्स का था, बराबर है, टाइम टेकन इधर लिख देता हूं माइनस टाइम टेकन, तो टाइम टेकन तेरा कितना है सर, मैंने एट आवर्स में कंप्लीट कर दिया, तो कहना इससे इसने टू आवर्स सेव किया है, तो अगर इसने ये टू आवर सेव कर, कर लिए है then in that case definitely इसको बोनस बनता है। तो कितना, fifty percent of time saved, तो टाइम सेव्ड वन आवर है, मल्टीप्लाई बाय फिफ्टी परसेंट कितना होता है, it is one hour into time rate, time rate का मतलब वेज रेट पर आवर, तो into one hour into sixty, तो ये हो गया प्लस सिक्सटी रुपीज, तो फोर एट्टी प्लस सिक्सटी टोटल हमारे भाई को कितना मिल जाएगा, रुपीज फाइव फोर्टी, उसको मिल जाएगा rupees five forty. So this basically is called as the Halsey premium plan, जहां पे बोला है द, द, जहां पे the formula is time taken into wage rate per hour, उसको टाइम रेट भी बोलते हैं, plus fifty percent of time saved. Time saved मतलब आपको कितना टाइम अलाउ किया है माइनस आपने कितना टाइम लिया है, that is time saved multiply by time rate, या जिसको अपन लोग बोलते हैं वेज रेट पर आवर, इसी को नाम दिया है हेल्से प्रीमियम प्लान। मैंने आपको मजाक मजाक में एक एग्जाम्पल भी यहाँ पे दे दिया जिससे आप लोगों को चीजें और क्लियर हो जाए। तो अगर आपको कोई बोले आज के बाद कि हेल्से प्लान का फॉर्मूलाज लिख के बताओ, तो क्या आप कर पाओगे? The answer is yes. आपको बताए क्या, that it is the time taken into time rate, time rate मतलब वेज रेट पर आवर, भाई टाइम रेट मतलब वेज रेट पर आवर, बराबर है, प्लस इसके अलावा और क्या क्या है, इसके अलावा उसको मिलेगा फिफ्टी परसेंट बोनस किसके ऊपर, टाइम सेव्ड के ऊपर। अच्छा, तो ये तो मेरा टाइम सेव्ड आ गया, मल्टीप्लाई बाय टाइम रेट जिसको अपन बोलते हैं वेज रेट पर आवर। अच्छा, टाइम सेव्ड कितना होता है बेटा, time saved, time saved is nothing but कितना टाइम अलाउड था भाई, कितना टाइम अलाउड था, दस घंटा अलाउड था, बट उसने कितने में किया, उसका टाइम टेकन कितना था, 8 hours. तो can I say what it is? It is the time saved. ए समझी गुड एवरीबॉडी। चलो, सो ये हो गया मेरा हेल्से प्लान। ऐसे ही एक और महान बंदा था जिसका नाम था रोवन। उसने बोला कि मेरा भी एक और प्लान है बोनस का, आप लोग मेरा भी तो प्लान सुनो। तो हमने बोला हाँ हाँ बता, तू तेरा भी प्लान बता, वो भी देख लेते हैं अपन लोग, आ जाओ। अब रोवन अपने को बहुत इजीली समझ जाएगा, क्यों? क्योंकि वर्डिंग्स ऑलमोस्ट सेम है। तो रोवन क्या बोलता है, time taken into rate per hour. Can I say यहाँ पे भी यही सेम चीज थी, यहाँ पे भी यही सेम चीज है, time taken into rate per hour, तो ये तो कॉमन हो गया दोनों में। प्लस बेसिकली यही तो इसके बाद वाला ही तो बोनस कंपोनेंट है भाई, ये भी हालसे का रोवन, हालसे का जो बोनस पार्ट है वो वही है, 50% of time saved into time rate. वैसे ही इसका कितना है, time saved upon time allowed. तो अपने केस में फॉर एग्जांपल टाइम सेव्ड था 2 आवर्स, टाइम अलाउड था 10 आवर्स, मतलब उसको बेसिकली 20% बोनस देने का है into time taken, time taken is 8 hours into rate per hour is 60 per hour. तो इसको कितना बोनस मिल जाएगा? तो इसको बोनस मिल जाएगा 8 into 60 into 2, uh, sorry, into 20%. So 60 into 8 into 20% and that is 96 rupees. बाकी जो time taken into rate per hour है वो तो ज्यों का त्यों ही रहने वाला है, which is 480. तो 480 plus 96, तो इसको अप्रोक्सीमेटली 576 रुपीज मिल जाएगा अगर इसका हल रोवन प्लान होगा तो। Are we clear everybody? क्या अपने को ये दोनों कैलकुलेट करना आ गया? कि अपने को दोनों फॉर्मूला याद रहेगा 101%? सो कैन आई से हेल्से का तो फॉर्मूला अपन लोग ने लिख लिया, अपने को याद भी हो गया है। दूसरा फटाफट रोवन का भी फॉर्मूला लिख लेते हैं, मैं बता रहा हूं आपको ये सब एमसीक्यूज में आ सकता है। So market is very important और एग्जाम में है ना कई बार क्लिक नहीं होता है, तो इसके लिए वीडियो को 2-3 बार देख लोगे फॉर श्योर आप लोगों को चीजें क्लिक होना चालू हो जाएगी। तो क्या है मेरा formula? Formula is very simple, time taken into rate per hour, ये तो ज्यों का त्यों है, ये तो यहाँ पे जो हलसे का था वही है। प्लस अब मैं आ जाता हूं तुम्हारे बोनस पार्ट के ऊपर। बोनस कितना बोल रहा है रोवन? रोवन बोल रहा है टाइम सेव्ड, रोवन बोल रहा है भाई कितना टाइम सेव्ड किया अपॉन टाइम अलाउड, तो इससे एक पता चल जाता है कितना परसेंट उसको बोनस देना है। मल्टीप्लाई बाय सेम ही चीज है, अगर तुम लोग नोट करोगे तो मल्टीप्लाई बाय यहाँ पे देखो time taken into rate per hour, अरे यही तो है, सेम टू सेम चीज है। सो ये तो आपको याद करने की भी जरूरत नहीं है, ये एज it is यहाँ पे अपने को लिखना है, which is what time saved upon time allowed. इससे परसेंटेज मिल जाता है कि कितना बोनस देना है, इनटू Time taken into rate per hour. ए समझ गुरु एवरीबॉडी। सो ये है मेरा हेल्से एंड रोवन प्लान। तो मैंने आप लोगों को फॉर्मूला मस्त में डिराइव करवा दिया, मस्त में आप लोगों को सिखा दिया है। अब एक छोटा सा समय आईसीएआई का, फटाफट क्यों ना उसको सॉल्व कर ले। तो अब अगर आप लोगों के पास आईसीएआई का बुक है, मॉड्यूल है, देन इन दैट केस आप लोग आईसीएआई के मॉड्यूल में वो क्वेश्चन देख सकते हो। अदरवाइज मेरा अगर आप लोगों के पास मेरे नोट्स है जो आप लोग टेलीग्राम से डाउनलोड कर रहे हो तो वहां पे भी आपको मिल जाएगा। तो मैं ये क्वेश्चन ले रहा हूं जिसका नाम है वेज निगोसिएशंस। ये आपको आईसीएआई के मॉड्यूल में मिल जाएगा एट पेज नंबर 3.60। तो 3.60 का PRACTICAL क्वेश्चन है वेज निगोसिएशंस वाला, वही वाला सेम टू सेम मैं क्वेश्चन करवा रहा हूं यहाँ पे फ्रॉम माय ऑप्टिमाइज बुक या फ्रॉम माय नोट्स। तो ये नोट्स जैसा मैंने बोला वहां से आप लोग ले लो, तो भी आप लोग डायरेक्टली फिर फ्लो में सॉल्व कर सकते हो। तो फॉर्मूला याद हो गया, हालसे का फॉर्मूला याद हो गया, रोवन का मेरे को फॉर्मूला याद हो गया। अब उसका PRACTICAL application. Wage negotiations are on with the recognized employees union and they want to formulate an incentive scheme. तो Halsey and Rowan incentive scheme है। The case of three typical workers A, B and C who produce respectively 180, 120 and, uh, 100 units of company's product in a normal day of 8 hours. Assuming the wages could be guaranteed at rupees 75 per hour and piece rate would be based on standard hourly output of 10 units. अपने को कैलकुलेट करना है डे वेजेस वो सब ठीक है। अपना मेन फोकस क्या है ये सेशन का, हालसे स्कीम के हिसाब से एंड रोवन स्कीम के हिसाब से कितना बोनस आ रहा है। तो चलो आओ लेट्स फटाफट कैलकुलेट। तो एक बात बहुत क्लियर समझ लेना कि अगर हालसे और रोवान का क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है ना बॉस, तो you will need few things, जैसे टाइम अलाउड, टाइम सेव्ड, है ना, टाइम टेकन। तो ये सब चीजें अगर अपन लोग ने कैलकुलेट कर ली देन इन दैट केस यार आराम से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो चलो आओ इस क्वेश्चन में भी ये सारी चीजें अपन लोग ढूंढने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला देखो कुछ चीजें चाहिए, वो है टाइम अलाउड, फिर है टाइम टेकन, फिर है टाइम सेव्ड। कहना इसे ये सारी की सारी चीजें, ये सारी की चीजें अगर अपन ने ढूंढ ली तो आराम से अपना हालसे वाला काम हो जाएगा। अब देखो उन्होंने क्या बोला है, assuming that wages would be guaranteed at 75 per hour। इसका मतलब कहना है ये रेट पर आवर मिल गया मेरे को, बराबर है। एक बार ये मेरे को मिल गई चीजें, फिर मेरे को तो खाली फॉर्मूला में अप्लाई करना है, राइट। तो रेट पर आवर मिल गया है। अब और क्या दिया है देखो, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो अभी मैं ब्लू में हाईलाइट कर रहा हूं, please pay attention. Piece rate would be based on standard hourly output of 10 units. मतलब एक घंटे में कितना यूनिट बनता है बेटा? यस, एक घंटे में टोटल, एक घंटे में टोटल 10 यूनिट बनता है, बराबर। अब ए को, ए को देखो टोटल कितना यूनिट्स बनाने का ज़िम्मेदारी दिया है। तो case of three typical workers, उसमें ए विल प्रोड्यूस 180 यूनिट्स। तो भाई एक यू एक दस यूनिट बनाने को एक घंटा लगता है, तो अगर ए को 180 यूनिट बनाना है तो बेटा उसको कितना आवर्स आप दोगे? आप दोगे उसको 18 आवर्स। आ गया आपका टाइम अलाउड 18 आवर्स, बराबर है। अच्छा, टाइम टेकन कितना है उसका? तो ये बोला है, देखो आपको यहाँ पे येलो में मैंने हाईलाइट किया, The case of three typical workers ABC who produce respectively 180, 120 and 100 units of the company's product in a normal day of 8 hours. तो इसका मतलब कहना है इसे उसने ये पूरा का पूरा काम कितने टाइम में कर लिया है? 8 आवर्स में। टाइम सेव्ड कितना हो गया मेरा? 18 माइनस 8, बराबर है, 18 minus 8 which is how much, which is 10 hours. बस अब यहाँ पे फटाफट अगर मैं चाहूँ तो हालसे और रोवन फटाफट अप्लाई कर सकता हूँ। तो देखो time taken sir 8 hours multiply by multiply by rate है 75 per hour plus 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 time saved 10 hours है, वो मैं कैलकुलेट कर चुका हूँ। मल्टीप्लाई बाय अगेन मेरे पास जो 50% है वो time saved into 50% into rate per hour. So अगर मैं ये करता हूँ then in that case 75 into 8 will become 600 plus 75 into 10 into 50%, this is 375. Total answer आना चाहिए ए का रुपीज 975। चलो भाई ए के अकाउंट में 975 रुपीज जमा कर दो, तो क्या जमा हो रहे हैं क्या देखो जरा। So it is it is it is Halsey scheme 975 A का सिनारियो, ये देखो हालसे स्कीम ए का सिनारियो 975, समझ में आ गया आपको। चलो सेम वे अभी अपन लोग रोवन का कैलकुलेशन कर लेते हैं ए के लिए, क्योंकि वही अपन लोग ने पूरा यूज किया है। So again 8 hours into 75 per hour बेटा कॉमन है, उतना तो उसको ही देना ही है जितना घंटे उसने काम किया, time taken into rate per hour उसने काम किया बेचारे ने, उतना तो उसको देना ही है। मल्टीप्लाई बाय अब time saved upon time allowed, ये बताता है कि कितना परसेंटेज उसको अपने को बोनस देना है। तो टाइम सेव्ड है उसका 10 आवर्स अपॉन टाइम अलाउड है उसका 18 आवर्स इनटू अब अपना ये 8 इंटू 75। ध्यान रखना दिस रोवन में time taken into rate per hour and this time taken into rate per hour, ये दोनों कॉमन है, खाली आपको ये चीज एक ऐड करनी है यहाँ पे। सो मेरे को बताओ कितना आता है। So 10 divide by 18 into 8 into 75 is 333. So ये है 333 प्लस ये तो है मेरा 600 and the total answer as per Rowan is 933 is 933. ए का अगर आप लोग देखोगे तो the answer is 933.
ए समझ गए, बस हो गया, समझ लो आपका HALSEY ROWAN। अब कोई भी क्वेश्चन आने दो, आपको क्या करना है, आपको ये सिस्टम फॉलो करना है। And once you follow this system, this process, easily sums solve होना स्टार्ट हो जाएँगे। क्लियर एवरीबॉडी? सब लोग को एकदम मस्त में आ, लग रहा है कॉन्फिडेंस, ठीक है? सो डेफिनेटली आप लोगों को लाइक जरूर करना है वीडियो को और मुझे बताना है दैट और ऐसे क्या वीडियोस चाहिए। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, नीचे से सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। Hasta la vista, keep smiling, do share it with your friends जिनका आप लोगों के साथ एग्जाम है एंड उनके लिए भी ये हेल्पफुल हो सकता है, ठीक है? चलो बाय बाय।